नमस्कार विद्यार्थियों, सर्वनाम शब्द सर्व के बारे में हम पिछले वीडियो में चर्चा कर रहे थे और अब इसी वीडियो में हम इसको क्रमशः करते हैं। पिछले वीडियो में हमने प्रथमा विभक्ति के तीनों रूपों की रूप सिद्धि कर ली थी, साथ ही ये समझ लिया था कि सर्वनाम शब्द कौन-कौन से होते हैं और सर्वनाम शब्दों के विभक्तियों में सभी रूपों को एक बार जान लिया था हमने। अब आज के वीडियो में हम द्वितीया विभक्ति के एक वचन से रूपों की सिद्धि करना प्रारंभ करते हैं। हमने पहले भी बताया था कि जो सर्वनाम शब्द के बहुत सारे रूप हैं, वे सभी रूप उसमें अधिकतर रूप राम शब्द के रूप की तरह चलेंगे, फिर भी हम इसकी पुनरावृत्ति यहाँ पर करते हैं। तो द्वितीया विभक्ति के एक वचन में रूप बनता है सर्वम, जैसे रामम बनता है बिल्कुल सर्वम वैसे ही बनता है। प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से, अधिकार सूत्र ज्ञा प्रातिपदिक प्रातिपदिकात प्रत्ययः और परश्च, ये सभी अधिकार सूत्र आएंगे। इन अधिकार सूत्रों में स्वओजस, इन्हीं के अधिकार क्षेत्र में स्वओजस नामक सूत्र आएगा और जिससे इक्कीस प्रत्ययों की प्राप्ति होगी। इन इक्कीस प्रत्ययों में से किस प्रत्यय का हमको ग्रहण करना है यह हमको बताएगा द्वेकयो द्विवचने रेकवचने। तो यहाँ पर हमको एकत्व, द्वितीय विभक्ति के एकत्व की विवक्षा में अम प्रत्यय करना होगा। तो अब हमारे पास है सर्व और अम। यहाँ पर हमको अकह सवर्णे दीर्घः यह सूत्र प्राप्त है, लेकिन अतो गुण है उसका बाद करेगा और बाद करके पररूप का बाद करेगा। फिर प्रथमयोः पूर्व सवर्णः से अतो गुणों से होने वाले पररूप का भी बाद हो जाएगा। इस अवस्था में अमी पूर्व रूप, ये पूर्व रूप होएगा। देखिए पूर्व रूप और पररूप क्या होता है? पूर्व रूप यानी पहले वाले का जैसा रूप है बिल्कुल वैसा ही रूप रहना, और पर रूप का मतलब है जो पर रूप है, बाद वाला जो रूप है, और पहले और बाद का निर्धारण ये प्लस के चिन्ह से यानी धन का जो चिन्ह है इससे पहले वाला पूर्व रूप और इसके बाद वाला पर रूप, और अंतिम पद ही लिया, अंतिम वर्ण ही लिया जाता है। तो अमीपूर्व, अमीपूर्व जो सूत्र है, ये रूप शब्द यहाँ गलत लगाया हुआ है, अमीपूर्व ही सूत्र का नाम है। अमीपूर्व जो है ये रूप शब्द गलत है। ये क्या कहता है, अमीपूर्व सूत्र कहता है अक से अम में विद्यमान अच परे होने पर पूर्व और पर के स्थान पर पूर्व रूप एकादेश हो। देखिए अक से अम में विद्यमान, तो अक जो है यहाँ पर, उससे अम में विद्यमान जो अच है उसके परे होने पर, यानी ये जो अम में विद्यमान क्या है, ये जो अम है यहाँ पर, इस अम में विद्यमान क्या है, अच है और अक से परे है। अक में कौन कौन से वर्ण आएंगे? अ, ई, उ, री और री। अगर प्लस के चिन्ह से पहले अ, ई, उ, री, री में से कुछ है तो सर्व के अंदर अ है, उसके बाद में पीछे अम प्रत्यय हो अगर, और अम प्रत्यय क्या हो, अच होना चाहिए, तो अच है ही इसमें, तो कोई संदेह ही नहीं है। तब पूर्व और पर के स्थान पे पूर्व रूप हो, यानी सर्व का जो अ है या ई है या उ है, कुछ भी अगर होता अ, ई, उ, री, री में से, तो अ, ई, उ, री और री यही आदेश होने थे। अब यहाँ पे अ है तो अ ही आदेश होगा, यानी अ और अ मिलकर यहाँ पे दीर्घ नहीं होगा, पररूप नहीं होगा, यहाँ पे पूर्व रूप होगा और रूप सिद्ध होगा सर्वम। अगला है द्वितीय विभक्ति का द्विवचन। तो हमने ये प्रथमा विभक्ति का द्विवचन पढ़ा था, बिल्कुल वैसे ही सिद्ध होगा ये। द्वितीय विभक्ति का बहुवचन शब्द रूप बनता है सर्वान। पूर्ववत अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे। ज्ञा प्रातिपदिकात प्रत्ययः और परश्च इन अधिकार सूत्रों के अधिकार में स्वोजस यह सूत्र प्रवृत्त होता है। अब हमको पता है कि सर्व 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 ऐसे बहुत सारे बहुवचन में सर्व है, तो उन वाले सर्वों में से सिर्फ एक सर्व शेष रहना चाहिए, तो उसके लिए सर्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्तौ, यानी समान रूप होने पर एक विभक्ति में एक ही शब्द रूप शेष रहेगा। तो ऐसे सर्व के रहने पर बहुषु बहुवचनम में बहुत्व की विवक्षा में द्वितीय विभक्ति के बहुवचन में प्रत्यय लगेगा शश। तो प्रत्यय हो जाएगा शश। शश प्रत्यय में से रूप बनेगा सर्व धन शश। ये हो गया। शश में से हम क्या करेंगे, शकार की संज्ञा किससे करेंगे, लशक्व तद्धिते। अतद्धित प्रत्ययों में लकार, शकार एवं ककार की संज्ञा होती है। उसके बाद रूप बनेगा सर्वधन अस। सर्वधन अस। उसके बाद प्रवृत्त होता है सूत्र तस्मात् शशो न पुंसी। क्या कहता है सूत्र? पूर्व सवर्ण दीर्घ से परे शश के सकार को नकार हो जाए। अब यहाँ पर अस है तो अश को, अस को हम शश का ही पर्याय मानेंगे। तो इसका जो सकार है, ये अस का जो सकार है ये वाला, इस सकार के स्थान पर क्या आदेश करने को कह रहे हैं, नकार। लेकिन कहाँ पर, केवल पुल्लिंग में। तो हम जो यह रूप पढ़ रहे हैं यह पुल्लिंग का ही रूप है, तो यहाँ पर नकार आदेश हो जाएगा। तो सर्वधन अन अब प्रथमयोः पूर्व सवर्ण, तो पूर्व सवर्ण को दीर्घ करना है किसमें, प्रथमा में और द्वितीय विभक्ति में। तो यहाँ पे पूर्व सवर्ण क्या है, सर्व का आकार है, इसको क्या हो जाएगा, दीर्घ। दीर्घ होकर क्या बनेगा, सर्वा, और पीछे मिलके सर्वान।
अब यहाँ पर अटकुपवांग और पदांतस्य की प्रवृत्ति भी करनी होती है। समझिए दोनों सूत्र। सर्वान में जो न है, उस न को णत्व करने के का प्रश्न उपस्थित होता है। क्यों? क्योंकि सर्वान में जो सर्व के बाद रेफ है, रेफ यदि किसी व शब्द में होता है तो वहाँ पर न को णत्व हो जाता है। अब यहाँ पर अटकुपवांग में के हिसाब से यहाँ पे पहले तो रषाभ्याम नोणः समान पदे से रेफ और मूर्धन्य शकार के किसी वर्ण में उपस्थित होने पर नकार के स्थान पर णकार हो जाता है। तो यहाँ पर यह होता है कि रेफ है ही यहाँ पर, तो इसको कर दीजिए। लेकिन यहाँ पर बीच में सर्वान में आ और इत्यादि का व्यवधान है, तो व्यवधान के लिए सूत्र प्रवर्तित होता है अटकुपवांग नुम व्यवाये अपि। तो यहाँ पे अकार, ट वर्ग, क वर्ग, प वर्ग और आंग, इन इत्यादि का अगर व्यवधान एक का या अधिक का व्यवधान भी है तो भी रेफ के स्थान पर, क्षमा कीजिएगा, नकार के स्थान पर णत्व हो जाता है। लेकिन अब यहाँ पे णत्व तो हो रहा है अटकुपवांग से, लेकिन अगला ही सूत्र प्रवृत्त होकर कहता है पदांतस्य। यदि पद के अंत में नकार हो तो वहाँ पे णत्व नहीं होवे। अब यहाँ पे जो न है, इस न के बाद में कोई भी वर्ण नहीं है। सर्वान का जो न है, इस न के अंत में कोई भी वर्ण नहीं है, यानी आकार भी नहीं है, तो ये कैसा है? पदांत है। यदि पदांत में कभी भी न हो तो वहाँ पर णत्व नहीं होगा, इसीलिए हमने रामान में भी नहीं किया था। अब अगला है तृतीया विभक्ति का एक वचन सर्वेण। प्रातिपदिक संज्ञा अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से अधिकार सूत्र आएंगे। तृतीया विभक्ति के एक वचन में हमको प्रत्यय लगाना है टा प्रत्यय। टा प्रत्यय लगाएंगे तो टांग सिंह सामिनात्स्याः, इस सूत्र से टा के स्थान पर इन आदेश हो जाएगा, सर्व धन इन। तो अ और ई ये मिलकर क्या बनता है? आदगुण सूत्र से सर्वेन, एन बन जाएगा, यानी अ और ई के स्थान पर गुण आदेश होएगा और अ और ई का गुण होता है ए, बना शब्द रूप सर्वेन। अब यहाँ पर अटकुपवांग सूत्र से न कोणत्व हो जाएगा क्योंकि व्यवधान है। अब यह ण जो है ये पदांत भी नहीं है क्योंकि इसके अंत में अ है, तो पदांतस्य सूत्र इसका विरोध नहीं करेगा और न कोणत्व करके सर्वेण यह प्रयोग सिद्ध हो जाएगा। इसके बाद अब अगला सूत्र है, अगला जो चतुर्थी विभक्ति का एक वचन एक वचन है सर्वस्मै, वह आएगा।
चतुर्थी विभक्ति का एक वचन सर्वस्मै। सर्वस्मै में सबसे पहले प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे, अधिकार सूत्र आएँगे। सुओजस अमोर्षस से इक्कीस प्रत्ययों की प्राप्ति होगी। एकत्व की विवक्षा में हमको चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में प्रत्यय लगेगा ङे प्रत्यय। अब इसकी हम करेंगे सर्वनाम संज्ञा। सर्वनाम संज्ञा होएगी सर्वादीनी सर्वनामानी से। सर्वनामानी, सर्वादीनी सर्वनामानी से सर्वनाम संज्ञा करने पर सूत्र प्रवृत्त होता है। यह इस प्रकरण का नया सूत्र है, सर्वनाम्नः स्मै। सर्वनाम्नः स्मै। यह सूत्र क्या कहता है? ङै प्रत्यय जो चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में लगता है उस ङै प्रत्यय के स्थान पर स्मै कर दो। पर कब करो? यदि वह सर्वनाम पद है तो। तो सर्व की पहले हम सर्वनाम संज्ञा करेंगे। सर्वनाम संज्ञा होने के बाद में यह सूत्र प्रवृत्त हो जाएगा और ङै के स्थान पर स्मै लगकर शब्द बनेगा सर्वस्मै। यह रूप अब सिद्ध हो चुका है। इसके बाद चतुर्थी विभक्ति के द्विवचन में और बहुवचन में क्रमशः सर्वाभ्याम और सर्वेभ्य रूप सिद्ध होएगा, जिसमें कोई आपत्ति नहीं है क्योंकि भ्याम और भ्यस प्रत्यय लगेंगे। भ्याम प्रत्यय लगने पर, भ्याम प्रत्यय लगने पर हम उसमें सर्व धन भ्याम और हम उसको बीच में प्रथमयो उसको दीर्घ करेंगे। बहुवचने झल्लेत से, बहुवचने झल्लेत से दीर्घ होने के बाद में सर्वाभ्याम बन जाएगा और सर्वेभ्यः भ्यस प्रत्यय लगने पर सर्व धन चतुर्थी विभक्ति और जब सर्वा सर्वेभ्य में भ्यस प्रत्यय लगकर सकार को हम ऋत्व विसर्ग करेंगे और यहाँ पर हमको।